हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप? मैं हूं Dr.Paramjeet, आप देख रहे हैं Unacademy NEET PG। और NEET PG को कॉन्कर करने के लिए आपके ब्रेन का पावर बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। ब्रेन का पावर एटलीस्ट मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। And it is important for you to eat the right food. हमने पिछली बार आपको बताया था कि आप टाइम कैसे मैनेज करें, हमने बताया था आप स्ट्रैटेजी कैसे बनाएं, हमने बताया था कि आप अपना प्रिपरेशन कैसे करें, लेकिन अ, और हमने बताया था कि डाइट के बारे में कि किस प्रकार की डाइट होनी चाहिए। आज हम बात करेंगे कि what are the best foods, ऐसे कौन से खाने पीने की चीज़ें हैं जो आपके ब्रेन का पावर, उसकी कॉग्निटिव एबिलिटी को बूस्ट करते हैं, वो बढ़ाते हैं, सोचने समझने की आपकी शक्ति को इंक्रीज करते हैं। ऐसे कौन-कौन से फूड प्रोडक्ट्स हैं। ओके, सो उसके बारे में आज बातचीत होने वाली है। और पहले, सबसे पहले आप अगर मुझे नहीं जानते, मैं हूं Dr.Paramjeet. I am an diploma, I have done my MBBS from GMC Akola and diploma in clinical cardiology and fellowship in clinical cardiology. I am a physician and clinical cardiologist in Yashoda super speciality hospital in Nehru Nagar, Delhi NCR. और पिछले चार साल से, बल्कि उससे कई ज़्यादा से हम यूट्यूब पे वीडियोस बना के सिंप्लीफाई कर रहे हैं मेडिकल कॉन्सेप्ट्स को स्टूडेंट्स के लिए और जनरल पब्लिक के लिए। So that's my forte. ऐसे में आप हमसे मेडिकल कॉन्सेप्ट्स Physiology के सिंप्लीफाइड वे में समझ सकते हैं अगर आप अनअकैडमी ज्वाइन करते हैं। अनअकैडमी के प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस का दोनों का एक्सेस मिलेगा और साथ ही इंडिया के टॉप एजुकेटर्स, हर सब्जेक्ट के, मेडिकल सब्जेक्ट के एजुकेटर्स आपके एक्सेस होंगे। आप उनमें से किसी से भी जिससे आपको चाहे समझ में आता है उससे आप समझें, ठीक है। एंड आपके पास सारे टेस्ट्स, लाइव क्विजेज सारे होंगे अवेलेबल। किसी भी तरीके के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से पढ़ने की पूरी आज़ादी है और पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा आपके पास क्वेश्चन बैंक्स अवेलेबल है इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे। तो ये है इसका प्लस सब्सक्रिप्शन। और आइकॉनिक नाम का भी एक सब्सक्रिप्शन है जिसमें ये प्लस सब्सक्रिप्शन जो था वो तो है ही, प्लस उसके साथ प्रेप लैडर का सब्सक्रिप्शन है जिसमें खुद उसके कई सारे इंटीग्रेटेड एसेंशियल वीडियो लेक्चर्स हैं, क्वेश्चन बैंक्स हैं, रैपिड रिविजन्स हैं, ड्रीम नोट्स हैं। तो बहुत बढ़िया पैकेज आप ले सकते हैं, जितना चाहें उतना पढ़ सकते हैं, अंत ही नहीं है पढ़ाई का। और हम लोगों का काम है, एजुकेटर्स का, टीचर्स का ये काम है, आइदर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर करें या फिर आपको समझाएं कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं।
सो, इसीलिए स्पेशल क्लासेस भी शुरू हैं जो होंगी अनअकैडमी पे। आप अनअकैडमी पे सारे एजुकेटर्स की स्पेशल क्लास जो है अटेंड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। एंड कई सारे मेरी एटलीस्ट मेरी क्लासेस सारी फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। इसके लिए आपको केवल मेरा कोड डालना है परमजीत। आप परमजीत डालेंगे और आपको वो क्लास में एंट्री मिल जाएगी। वहाँ आप मुझसे इंटरेक्ट कर सकते हैं, पोल्स में एमसीक्यूज आंसर कर सकते हैं। अगर आपने कोई पैकेज लिया है तो हैंड रेज करके आप पहले नंबर पे पाँच सौ क्वेश्चन पूछ सकते हैं। पीडीएफ लेक्चर्स डाउनलोड कर सकते हैं, आपको नोटिफिकेशन आएंगे और कहीं से भी क्लास अटेंड कर सकते हैं। ऑसम जवाब, ऑसम तरीका है, ठीक है। और सोने पे सुहागा, अगर आपकी तैयारी अच्छी हो चुकी है तो 26 तारीख को एक मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट से बढ़िया कोई तरीका ही नहीं है अपने आप को चेक करने का, टेस्ट करने का। तो मॉक टेस्ट है, ये भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकते हैं, ये भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। इसमें भी आपको मेरा कोड डालना है जो है परमजीत। तो आप परमजीत कोड डालें, आपको इसमें भी फ्री ऑफ कॉस्ट एंट्री मिलेगी। ओके, और आइकॉनिक प्राइस, अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहें फॉर अभी अभी आपने प्रिपरेशन शुरू किया है तो नेक्स्ट ईयर का प्रिपरेशन करने के लिए अगर आप चाहें 12 महीने का, 18 महीने का, 24 महीने का, सारे आप ले सकते हैं, कोई भी एक, उसके ये सारे न्यू प्राइसेस आप देख सकते हैं। And it is a very good package, very good plan, आप ज़रूर आप इसको ले सकते हैं। और इसमें जो मेरा आप कोड यूज़ कर सकते हैं जो आपको पता ही है। इसके आगे बढ़ते हैं। हाँ, परमजीत कोड डालने पे नॉर्मली 10% मिलता है, कुछ ऐसे गोल्डन डेज आते हैं जिसमें 20% ऑफ भी मिलता है, पर ऑफ तो मिलेगा, है ना। So let's come to the topic, what are the best food to boost your brain power. Okay, चलिए बात करें। पहले सबसे पहले देखो, ऐसा है, बोलते हैं पुराने ज़माने में कहते हैं आप you are what you eat, है ना। कुछ ऐसे प्रकार के खाने, इवन ऐसा भी बोलते हैं किस प्रकार से खाना बनाया गया है, the aura in the kitchen, whether you are angry और सैड और happy, can also affect what effect that food does to your body. Although इसका कोई साइंटिफिक बेनिफिट या साइंटिफिक बेसिस नहीं है, but then what I mean to say is that food is very important. Food is very important for your brain function as well as health, और उसको मेंटेन करने के लिए भी बहुत ज़रूरी है। ठीक है, हेल्दी ब्रेन रहेगा तो आपकी कॉग्निटिव पावर इंक्रीज होगी और आपके आगे चल के, चलो अभी तो एग्ज़ाम में आपको बहुत फ़ायदा, एग्ज़ाम में ये फ़ायदा करेगी बहुत ज़्यादा कॉग्निटिव एबिलिटी, अगर आपकी सोचने समझने की शक्ति बढ़ जाए और आगे चल के उम्र के साथ इसी हैबिट को सही रखने पे न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आपके जो है उम्र के साथ जो आते हैं कम आएंगे। तो इसलिए ब्रेन फूड्स या ऐसे खाने पीने की चीज़ें जो ब्रेन को अफेक्ट करती हैं उसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। तो वीडियो देखते रहिए, बने रहिए साथ में, ठीक है। अगर आपको स्लो लगे तो आप स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं, okay. And most important strategy जो होती है वो होती है पूरी तरह से एक बैलेंस्ड डाइट लेने, इसको हम कहते हैं balanced diet is very important, ठीक है। इस बैलेंस्ड डाइट में जो सबसे ज़्यादा मिस हो जाती हैं चीज़ें वो है स्टूडेंट की लाइफ में फ्रूट्स और वेजिटेबल्स। सबसे ज़्यादा मिस होना, दाल और चावल और रोटी सब्जी तो मिलती है, है कि नहीं। तो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स एंड दाल और चावल, ये बहुत ज़रूरी है एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। कोशिश करनी घर का खाना खाएं, जंक ना खाएं बैठ के वहाँ सिर्फ मैगी पे मैगी, बर्गर पे बर्गर, पिज़्ज़ा बर्गर, बस और कुछ ना आ रहा है, है ना। तो ऐसे ना काम करो, that is not good for your insulin, not good for your for your body. तो जंक या हाई लो लो मतलब जो लो इन न्यूट्रिशन, आप अगर हाई कार्ब डाइट लेते हो, राइट, तो that is not good, okay. तो ये अवॉइड करें, ये अवॉइड करें, low in protein foods are avoid करें। आपको प्रोटीन लेना है, हाई प्रोटीन फूड्स आपको लेना है। कोशिश करें प्लांट सोर्सेज से प्रोटीन ज़्यादा मिले और फिश प्रेफर करें अगर आप नॉनवेज खाते हैं। हाँ, आप instead of red meat avoid करें थोड़ा सा रेड मीट, या आप इसमें lean lean parts of chicken avoid ले सकते हैं। लीन मतलब एग वाइट ले सकते हैं। लीन चिकन में क्या आता है आपका जो breast, right, lean parts of non veg, उसमें आप ले सकते हैं चिकन ब्रेस्ट, वो ज़्यादा अच्छा है। और you can take egg whites, ठीक है। तो those two are very good. Fish is very good और इसमें भी हेल्दी फैट्स होगा, इसमें कोई भी फिश ले सकते हैं, फैटी फिशेस भी ले सकते हैं। तो these are also, and plus अगर आप ये नहीं लेते हैं तो कोई भी ऐसी ऑयल्स हैं जैसे कैनोला ऑयल है, ऑलिव ऑयल है, या फिर आप ले सकते हैं घी। यस, देसी घी इज़ ऑल्सो वेरी गुड। तो देसी घी इज़ ऑल्सो वेरी गुड। बहुत सारा फैट्स तो खाना ही नहीं है। ट्रांस फैट्स बिल्कुल अवॉइड करना है। ट्रांस फैट्स कहाँ होंगे? Trans fats are in outside food which are cooked in low quality of ghee, butter or whatever you call it, dalda and all, and cooked on very high flame. Do you know कि जितना एक्चुअली जो रेस्टोरेंट का खाना है और जो हमारे घर पे खाना बनता है, क्यों, क्यों इतना डिफरेंस क्यों है?
रेस्टोरेंट पे खाने पे जो हाई फ्लेम होता है, तो हाई हीट, हाई फ्लेम, बहुत बड़ी फ्लेम, इतना बड़ा तो उनका स्टोव होता है, उस हाई स्टोव पे, हाई हीट पे ट्रांस फैट्स बहुत जल्दी बनते हैं, इसलिए टेस्ट भी बड़ा जोर आता है, right. Trans fats are very tasty but they are very harmful. इसलिए पैकेजेस में जो होते हैं ना, उसमें कहीं ना कहीं थोड़ा सा ट्रांस फैट होता ही है, जीरो फैट लिखते हैं because technically do you know they are allowed to write zero trans fat if their trans fat is less than 0.5% of one serving. तो इसमें क्या गेम खेलते हैं वो लोग, मैं बताता हूँ आपको। तो ये तो हो गया, इसको क्लियर करते हैं। इसमें क्या गेम खेलते हैं, अगर ट्रांस फैट्स इनके लेस एक सर्विंग में, वन सर्विंग में लेस देन 0.5% है, तो वो उसको लिख सकते हैं कि जीरो ट्रांस फैट है अपने लेबल पे, राइट। सो अब ये क्या करते हैं, मान लो कि आपके एक पर्टिकुलर खाना है, कोई दाल सेव है, कोई भुजिया है, कोई पटाना टमाटर फलाना ढमकाना है, उसके अंदर अगर आप उसमें मान लीजिए एक कटोरी खाते हैं जिसमें मान लो बीस, बीस ग्राम होती है, उस 20 ग्राम में मान लीजिए दो ग्राम, दो परसेंट, ठीक है, 2% उसमें ट्रांस फैट्स है। तो ये क्या करते हैं, ये जो ग्राम है सर्विंग साइज कम कर देते हैं, सर्विंग साइज लिख देते हैं कि 5 ग्राम खाओ, सिर्फ 5 ग्राम खाओ तो क्या हो जाएगा, 5 ग्राम जीरो पाँच, 4 ग्राम खाओ, 4 ग्राम क्या 0.4% लिख देंगे उसमें trans fat is 0। This is how the marketing agencies fool us in eating those things. Those are unhealthy for you, unhealthy for your heart, unhealthy for your brain. तो ये ध्यान में रखना कि इस प्रकार के बाहर के पैकेज फूड्स में ये ऐसा नहीं कि कभी भी नहीं खा सकते, बट ट्रांस फैट्स का हिसाब किताब ये है बहुत ज़रूरी, and you are going to be good doctors और आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो, पहला ब्रेन फूड पे आ जाते हैं वापस। ब्रेन फूड में सबसे पहले जो आपको ज़रूरी है, जो लोग नहीं खाते प्रैक्टिकली, वो है ग्रीन एंड लीफी वेजिटेबल, ठीक है। प्रैक्टिकली फ्रूट्स भी लोग फिर भी स्टूडेंट्स जो है जूस वूस पी लेंगे कहीं ना कहीं से, लेकिन ग्रीन एंड लीफी वेजिटेबल्स बोले तो वो खाने को इन पास टाइम ही नहीं है, राइट। टाइम ही नहीं होता कि चलो खा लें। इसमें क्या आएगा, अपने लोकल वाली जो आती है ना वो लेनी है। ऐसा नहीं कि भाई केल है नहीं अपने इंडिया में आता तो केल कहीं ना कहीं से इन, है ना, कहीं से मंगा के खाएंगे। तो केल मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो कोई ज़रूरत नहीं है। अपना लोकल स्पिनच मौसम का हिसाब से मिलता है, बेस्ट। साग खाओ, पालक खाओ, जो भी चीज़ें आपको मिलती है वो खाओ। ब्रोकली मिल रही नहीं मिल रही ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है, बट यार मिलती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलती है तो कैबेज खाओ, राइट। अपना सिंपल सिंपल खाओ, कोलार्ड्स जो भी आपको मिले। और yes they are very good. Any green colour vegetables, the इसमें क्या होता है, जितना ज़्यादा कलर होगा, इन कलर्स में क्या होता है, more colour is equal to more antioxidant.
अब इसका क्या मतलब, क्यों चाहिए एंटीऑक्सीडेंट? बिकॉज आपका जो हिप्पोकैम्पस है वहां पर जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस है वो मेन फैक्टर है जो आपका कम कर देता है आपका मेमोरी, आपकी थिंकिंग एबिलिटी, आपकी कॉग्निटिव एबिलिटी। ये बहुत बड़ा फैक्टर है स्ट्रेस, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस। तो these oxidation antioxidants they basically inhibit this oxidative stress, reduce the oxidative stress. Therefore, even researchers will tell you कि plant-based style will slow cognitive decline with age, can increase your cognitive power, can increase your memory. ठीक है, एंड कई सारे इस ग्रीन वाली चीज़ों में विटामिन के होता है, ल्यूटीन होता है, फोलेट होता है, beta carotene, all are antioxidants, very good. Brain K is required for the signal generations in the brain also. ठीक है, देन फैटी फिशेस, फिशेस भैया उसके अंदर क्या होता है, omega three fatty acid. Again these are anti inflammatory, antioxidants. Same way में हर प्रकार का एंटीऑक्सीडेंट सेम वे में आपके मेमोरी को बूस्ट करेगा, ये इन्फ्लामेशन को कम करेगा, स्ट्रेस को कम करेगा, कॉर्टिसोल को कम करेगा आपके। तो this fatty fishes are very good for you. Then इसमें जो अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं ये ना सिर्फ they can also lower your blood levels of beta amyloid, the protein which actually forms damaging clumps in the brain of people with Alzheimer's disease. Alzheimer's में बुढ़ापे तक काम आएंगे। तो एटलीस्ट आपको कोशिश करनी है फिश आपको हफ्ते में दो बार खाइए, एटलीस्ट 250 ग्राम्स ऑफ फिश, ठीक है, या फिर you can choose to eat a omega three supplement, ठीक है, या फिर you can use a supplement, ठीक है। इसके साथ में आप क्या कर सकते हैं, लो इन मर्क्यूरी का क्या मतलब है, choose the variety of fish that is low in mercury, because normally क्या होता है, जो समुद्र में होती है, समुद्र में जो फिशेस होती हैं वहाँ एक तो बड़ी फिश होती है, एक छोटी फिश होती है, फिर बड़ी फिश होती है। तो फिश है ऐसे कैसा भी बना रहा हूँ मैं, वैसे I am very good in drawing but this is not a very good <laughs> tool, ठीक है। तो ये होगी फिश, ये बड़ी फिश, ये छोटी छोटी फिश। तो छोटी छोटी फिश को बड़ी फिश खाती है। अब प्रॉब्लम क्या है, this particular mercury is because लोग अपने वेस्ट जो है समुद्र में डाल देते हैं, all the ocean waste. So the mercury is basically coating is present on all the fishes. Fish के जो ऊपर का स्किन का लेयर है जो आप नहीं खाते, आप और मैं फिश के ऊपर का स्किन थोड़ी खाते, हम नहीं खाते, लेकिन जो छोटी मच्छी है उसके ऊपर तो लगा होता है फिश के ऊपर मर्क्यूरी, और जो बड़ी मच्छी उसको खा जाती है, उस बड़ी मच्छी के पेट के अंदर से मर्क्यूरी उनके बॉडी में जाता है। एंड बिकॉज ऑफ दैट बड़ी मच्छियों में मर्क्यूरी रह सकती है। तो ऐसी मच्छियां लो जो जो दूसरी मच्छियों को नहीं खाती हैं, कम खाती हैं। तो ऐसे में लो इन मर्क्यूरी में सैल्मन, कॉड, कैन टूना और पालडक, ऐसे ऐसे नाम हैं जो अवेलेबल है। और अगर आप फिश नहीं खाते हो तो ओमेगा थ्री सप्लीमेंट ले लो, या फिर लोकल ओमेगा थ्री सोर्सेज आपके यहाँ पे फ्लैक्सीड मिलता है, या आप यहाँ आपके यहाँ एवोकाडो मिलता है, वॉलनट मिलता है, वो है ऐसे नहीं कि इंपोर्ट करा रहे हैं एवोकाडो, सर ने बोला इम्पोर्ट कराएंगे, चलो ऐसा ज़रूरत नहीं है, ठीक है, जो मिल रहा है वो खाओ, ठीक है। वैसे फ्लैक्सीड जो होते हैं, कई लोग कहते हैं सर एक चम्मच फ्लैक्सीड खाता हूँ काफ़ी है क्या? नॉट रियली, बिकॉज फ्लैक्सीड्स में जो ओमेगा जो ओमेगा थ्रीज में जो बेस्ट होता है दो हज़ार, उसमें इसमें ए एल ए ज़्यादा होता है, और जो हमें मेन चाहिए वो है ई पी ए और डी एच ए। तो ई पी ए और डी एच ए इनका बहुत अच्छा रोल है बॉडी में। A L A converts to E P A D H A to some extent, so something is better than nothing, तो इसलिए फ्लैक्सीड ले सकते हैं, ठीक है। Berries, then second food is berries. Berries में सबसे ज़्यादा colour, again the colour matter, colour जितना ज़्यादा होगा, ज़्यादा कलर इज इक्वल टू ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट, याद रखना। तो antioxidant is a very big word, दुनिया भर की चीज़ों में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, ये सब फ्लेवेनॉइड्स, ये नॉइड्स, वो ऑइड्स, सब एंटीऑक्सीडेंट। तो flavonoids are natural plant pigments which help improve memory. This research shows, कैसे, वही वाला मेथड जो हमने बताया आपके हिप्पोकैम्पस, ठीक है, the same method by the antioxidant effect reducing the oxidative stress on your hippocampus. तो बोले सर एक ही ले लेते ना, फालतू इतने सारे एंटीऑक्सीडेंट, कभी ये कभी वो, बट यही देखा गया है, यही देखा गया है कि एक एक इंडिविजुअली इनके रोल अकेले इफेक्ट्स छोटे होते हैं। अगर आप सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें लेते हैं तो एक कंबाइंड इफेक्ट उसका अच्छा मिलता है, बट या इंडिविजुअली इफेक्ट है, बट यस। और इसमें देखो, इसमें रिसर्च में एक स्टडी हुई थी हार्वर्ड ब्रिंगम में, जहाँ पर वुमेन्स हॉस्पिटल में वहाँ देखा गया कि ऐसे women those who consume two or more serving of strawberries और ब्लूबेरीज ईच वीक, तो हफ्ते में दो बार तीन बार ब्लूबेरीज खा ली, उनके अंदर the memory decline is delayed by two and half years. तो see how much of boosting power these berries have, and every dark fruit has the same power, but yes berries में थोड़ा ज़्यादा पावर है। If it is available then okay, नहीं अवेलेबल है तो आजकल ड्राइड बेरीज आती हैं, Those are also good enough, but they should be unsweetened. याद रखना, ऐसा नहीं कि मीठा मीठा खाए जा रहे, बेरीज के ऊपर चॉकलेट डाल के चॉकलेट बेरीज खाए जा रहे, don't do that, right. Unsweetened रखना है, नेचुरल बेरीज आप। तो then there is tea and yes, हमारी चाय और कॉफ़ी, वे दुनिया की सबसे प्यारी चाय हमारी। तो चाय और कॉफ़ी हमारी जो है, जो हम दबा के पीते हैं इन द स्टडी टाइम, ये भी आपके मेमोरी को बूस्ट करते हैं। ऑब्वियसली हमें पता है, तभी तो पीते हैं, है कि नहीं? तभी हमारे मॉर्निंग कप ऑफ चाय कॉफ़ी जो है वो भैया कंसंट्रेशन ही बढ़ा देते हैं पूरी तरह से। तो ये it's not only for short term concentration boost, इसमें स्टडीज़ हुई है बाकायदा बहुत सारी। जैसे 2014 में एक स्टडी हुई थी नेशनल जर्नल ऑफ न्यूट्रिशन में, जितना पार्टिसिपेंट्स का consumption of caffeine was higher, उतना ही उनका स्कोर बेस्ट था मेंटल फंक्शन का। तो this is something which we we are talking about, not just no reducing the mental decline, यहाँ बात कर रहे हैं to actually boost the medical mental cognitive power, ठीक है। And caffeine is one of the best और one of the most commonly used product. तो कैफीन आपकी मेमोरी को भी सॉलिडिफाई करने में हेल्प करेगा ना, this is a big word. तो कैफीन सॉलिडिफाई करने में हेल्प करेगा। So if you don't re are your student, if you are a student you don't really drink coffee और tea just because it's hard on you, you can try green tea, you can try green tea, it also has caffeine, ठीक है, but you should include some amount of caffeine और समथिंग इफ पॉसिबल, राइट। सो इसमें <clears throat> जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी में भी देखा गया कि a series of images were taken, a study of series of images देखा करवाया, and then either you take a placebo or 200 milligram caffeine tablet, the more members of the caffeine group were able to identify correctly image. वैसे इतनी कोई ये वाली खतरनाक स्टडी नहीं है, मगर yes it is definitely caffeine coffee का इफेक्ट है। और जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, the daily there has to be a limit, that does not mean कि कॉफ़ी है चाय है उसको दबा के पीते ही जाओगे। तो इसमें क्या है, ग्रीन टी, ग्रीन टी में अप्रॉक्सीमेटली, अप्रॉक्सीमेटली 50 मिलीग्राम्स ऑफ कैफीन होता है पर टी और ग्रीन टी, और एक सिंपल चाय में होता है आपका अप्रॉक्सीमेटली 100 मिलीग्राम्स, कॉफ़ी में होता है 200 के आसपास। मेरे अच्छी कॉफ़ी पी ली तो एक दिन में आपको कोशिश करनी है कि 300 टू 400 से ज़्यादा नहीं जाना है। तो दो कॉफ़ी, दो अच्छी गाढ़ी कॉफ़ी या चार चाय पी सकते हैं या आठ ग्रीन टी पी सकते हैं आप। That is a safe limit kind of. उससे ज़्यादा जाते हैं तो थोड़ा उसके side effects, jitteriness, insomnia problems आ सकते हैं। कैफीन के ऊपर अलग से वीडियोस हैं हमारे, ज़रूर देखें। ओके, Then eggs, <clears throat> eggs, जी हाँ, जैसे मैंने बताया लीन प्रोटीन पे ध्यान देना है, एंड लीन प्रोटीन में eggs are one of the best kind of proteins, सस्ता, सुलभ, टिकाऊ, अवेलेबल। ना सिर्फ उसके अंदर आपके बी विटामिन्स होंगे जो आपके वेजिटेरियन सोर्सेस में नहीं है, और उसके अंदर होता है choline. Choline, B vitamins whole the B, B, B complex groups including B niacin, B3, in which is very helpful in various, uh, uh, various things, you know, बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं बॉडी के जो जिसके लिए नियासिन ज़रूरी है। B12 is very important. B vitamins आपके डिप्रेशन और dementia, neuropathies, neuro, as you know, they are used, the choline is used to create neurotransmitters. It's responsible for your mood and memory. So many things are important. So eggs should be, अगर आप एगिटेरियन हैं, अगर आप खा सकते हैं, they are a very good source of protein also. They are very good source of choline also, vitamin B12, B3. So they should be included in your, uh, regular, uh, thing. Okay, <clears throat> if you can. Then walnuts, ठीक है, वॉलनट्स भैया इंडिया में मिलते हैं। नट्स वैसे तो सारे ही बढ़िया सोर्स हैं प्रोटीन के और उसमें हेल्दी फैट्स होते हैं, but walnut is having much more omega 3 than any other other nut. तो 2015 में पर्टिकुलरली देखा गया, वैसे वॉलनट खाओगे तो उससे मेमोरी इंप्रूव होगी because of omega 3, and there are many more antioxidants, obviously many more beneficial things product, ना? Walnuts are very high in ALA, alpha linolenic acid. So this is also, uh, present in your flaxseed. So you can take walnuts or flax seeds. And इस स्टडी में क्या देखा गया UCLA की कि हायर वॉलनट कंजम्पशन से इम्प्रूव्ड कॉग्निटिव टेस्ट स्कोर देखे गए। It is also very good. और डाइट्स जो है ALA और अदर ओमेगा 3 फैटी एसिड्स में अगर आपके होते हैं तो ना सिर्फ आपकी मेमोरी बेटर होती है, आपकी कॉग्निटिव फंक्शन बेटर होता है, बल्कि आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा सा रिलैक्स होगा, आपके आर्टरीज में फंक्शंस बेटर होंगे। और अब ये इसमें लिखा है cleaner arteries, that does not mean कि ब्लॉकेज क्लियर होता जाएगा, जैसे कुछ यूट्यूब के वीडियोस में आप देखते हैं। So no, that's not correct. Cleaner means the deposition of cholesterol, bad cholesterol into your artery, the plaque, atherosclerosis will be to a certain lesser extent because of reduced inflammation inside the arterial walls, right? So it is good for your heart as well as your brain. Okay, ये atherosclerosis का पूरा डिटेल में पढ़ेंगे हम जब हम हार्ट के बारे में पढ़ेंगे and blood vessels. Then again fruits.
फ्रूट्स खाना बहुत ज़रूरी है and it should be a part of your daily routine, right? मौसम के, and what's most important words here is go for seasonal and local, right? Foreign के फ्रूट्स ला ला के ड्रैगन फ्रूट खा रहे हैं, पता नहीं कीवी ला रहे हैं, हमारे तो मिलता नहीं है, है ना? तो बेल ऑरेंजेस मिले खाओ, बढ़िया। Tomatoes are also <laughs> included in the fruits, okay? Strawberries, guava, all you know those uh, सेब, केला, whatever is available, bell pepper, vitamin C होता है कई सारे फ्रूट्स में, and vitamin C is very very helpful. वो आपके ब्रेन सेल्स को डैमेज होने से बचाएगा और ओवरऑल ब्रेन हेल्थ को बेटर करेगा। कई स्टडीज़ में देखा गया है vitamin C is good for a lot of things, not just brain, uh, cognitive function, as a big antioxidant, uh, for your skin, for your healing, for immunity, for uh, it's an antiviral effect. So इसका इतना बेनिफिट है। What's the point of you know studying for so long and then getting a viral illness and फिर दो दो हफ्ते की छुट्टी है, हफ्ते भर की छुट्टी, तो क्या मतलब है? तो स्टे सेफ, एक ऑरेंज ही तो खाना है। And one medium sized orange, one orange, just one orange can actually give you the whole vitamin C which you need for the day. एक orange a day, है ना, one apple a day keeps the, एक one orange a day keeps all the virus away. हाँ, ऐसे बोल सकते हैं वैसे। Then I already talked about leafy green, तो उसके अंदर विटामिन के जो है, it helps in the formation of fats inside the brain cell. ये जो fat inside the brain cell are seen to improve memory and the, the relay goes on inside the brain. So fats, folates, beta carotene, lutein, vitamin K, all are good and they are present in your green leafy vegetables. Again, vegetables में भी you should go with seasonal, यानी कि साग का सीजन है नहीं, साग ढूंढ रहे हैं बाजार में मिल नहीं रहा, सर स्पिनिच तो है नहीं, ऐसा कैसा, मैं तो पॉपाय हूँ, मेरे को स्पिनिच चाहिए, ऐसा थोड़ी होता है, ठीक है। तो सीजनल और लोकल, जो आपके लोकल एरिया में मिलता है, जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल है वो ले लो, राइट। अगर हमको एक ही चीज खिलानी होती ब्रोकली, तो हम ब्रोकली बोलते ना, हम बोल रहे हैं ना ग्रीन लीफी वेजिटेबल, हरा दिख रहा, पत्ते जैसा दिख रहा है, ले लो, चिंता नको करायचं, ठीक है। ये केल केल ढूंढ रहे हैं तो ऐसे भी नहीं करना। तो <clears throat> what then, don't be nuts but eat nuts. तो नट्स खाने हैं हमें, तो नट्स में हेल्दी फैट्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, विटामिन ई होता है, and they are very very beneficial for your brain and the heart.
तो विटामिन ई अपने आप में लिवर के लिए भी बहुत अच्छा है, एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट है और सारे एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट्स वाले हैं। मैंने बताया था मेमोरी इंप्रूव कर सकते हैं through the hippocampus. Walnuts is one of the best with omega threes and very good for brain functions, and it's linked with cognitive sharp memory, improved cognition and slower mental decline. So nuts ज़रूर खाएं। कितना नट खाएं? एक मुट्ठी भर के मिक्स नट खाएं, मिक्स्ड और अगेन लोकल नट खाएं जो मिल रहा है। और अगेन अपनी बजट को भी देख के, ऐसा नहीं कि सर ने बोला तो इतना महंगा वाला लेकर आएंगे अपनी साइकिल बेच के या अपने घर के कुछ सामान, <laughs> ऐसा भी नहीं करना। तो बजट को देख के जो अवेलेबल है वो करे। ऐसा कुछ ये इससे चमत्कारी फायदे नहीं होते। It's just a part of regular. Instead of eating no biscuits and रस and these things, then you can actually eat one अखरोट, क्या फर्क पड़ता है, है? Then seeds, yes, seeds, mixed seeds, pumpkin seeds, flax seeds, mixed seeds का आजकल भी बढ़िया ट्रेंड चला हुआ है, सारी दुनिया में मिलते रहते हैं। They are also very rich in antioxidant and many important minerals, zinc, magnesium, copper, iron. All these things are important for your regular health. And brain के अंदर zinc is for nerve signaling, magnesium is used for learning and memory, and copper is for controlling the nerve signals, and iron is again, वरना ब्रेन फॉग होता है, हीमोग्लोबिन कम होता है, ऑक्सीजन ही नहीं जाएगा ब्रेन को तो कहाँ पढ़ोगे। तो यस, इट्स नॉट लाइक कि ये चीज़ें पंपकिन सीड से ही मिलेगी, but it's like these seeds, they help if you add them into your diet. So you will definitely see some improvement. And uh, obviously when we talk about improvement, many people will see very light, very mild improvement, but any mild improvement is worth that, uh, you know, effort. So pumpkin seeds or mixed seeds should be included with your tea or with, uh, with you after your food, as a, even as a fiber supplement. They also have a good amount of fiber, and एक चम्मच खाने में कुछ नहीं जाता है कि नहीं। हल्दी, टर्मरिक, कुरकुमिन बहुत ही ज़्यादा खतरनाक, यानी कि सबसे दुनिया में सबसे इफेक्टिवली, सबसे ज़्यादा हेल्दी प्रूवन जो हर्ब है या कह लो जो स्पाइस है वो ये है स्पाइस। तो it's a dark yellow spice and commonly found in curry powder. It's very strong, strong antioxidant. होता है, एक होता है एंटीऑक्सीडेंट, एक होता है मदर ऑफ एंटीऑक्सीडेंट। ये है mother of antioxidant curcumin, mother of antioxidant. उसके उसके ऊपर का भी फादर है एक, एक ये कुरकुमिन को फादर भी बोल सकते हैं, मदर भी बोल सकते हैं। एक होती है और एक एसिटलसिस्टीन।
NAC, N-acetylcysteine, that is also very good, right? So curcumin is an anti-inflammatory substance, obviously antioxidant, and it can, the most important, it can pass through the blood-brain barrier to enter the brain directly. ये सबसे बड़ा पॉइंट है, डायरेक्टली घुस के मारता है ये। एंड वहाँ क्या करता है, it directly involves in improvement of your hippocampus, the memory areas, improve the, uh, less depression, less and the growth of, even growth of new brain cells, right? So it is very good. N-acetylcysteine can actually boost your, increase the production of your glutathione. So glutathione is also a very good, आपका जो secondary, uh, glutathione peroxidase antioxidant pathways हैं to reduce the oxidative stress. So NAC can actually also reduce the oxidative stress going on in your body, in your hippocampus, in your brain. बहुत काम की चीजें हैं ये, ध्यान में रखिएगा। Then whole grains. Whole grains are also, मतलब खाना ही है तो प्रॉपर होल ग्रेन खा, मैदा मत खाओ। हम ऐसे कभी कभार खा सकते हो, ऐसा नहीं कि मोमो खा लिया तो कोई पाप हो गया, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बट ऐसा नहीं कि रोज ही रोज रोज ही रोज और दबा के पिज्ज़ा मोमो बर्गर बस वही वही वही, नहीं, ऐसा भी नहीं। तो there has to be, the bread should be made of whole grains और multigrain, right? Pasta, barley, brown rice, oatmeal, ऐसा ब्राउन राइस और oatmeals and all are also fine. ऐसा नहीं है कि ब्राउन राइस और इनमें बहुत ज़्यादा बेटर हो जाएगा वाइट राइस से, no. What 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 does that mean कि इसकी क्वांटिटी जो है, ग्रेन्स की क्वांटिटी जो है, it should be less, specially in Indian scenarios. Indian scenario में क्या खाते हैं? दाल चावल, राइट? तो दाल चावल या दाल रोटी या सब्जी रोटी, है ना। अल्टीमेटली क्या है, चावल रोटी, चावल रोटी, कितनी रोटी? अब सुबह दोपहर शाम क्या खाया सर? मैं तो दो रोटी खाता हूँ, मैं तो तीन रोटी खाता हूँ, मैं तो चार रोटी खाता हूँ। एवरीबडी जस्ट टॉक्स अबाउट रोटी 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 रोटी। तो रोटी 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 खाते हैं तो पूरे दिन में क्या खाते हो सर? आठ रोटी खाता हूँ बस। तो टेक्निकली हम जो खाते हैं उसको पकड़ के चलते हैं, रोटी खाते हैं। तो रोटी जो है it comes in the whole grain and it should not be more than, it should not be, it should not be more than 40 or 50% of your total calories coming from the, the carbs, rotis.
ग्रेन्स ओनली, मतलब कार्ब्स तो और भी आएंगे, मतलब ग्रेन से आपके 40% से ज़्यादा नहीं आनी चाहिए टेक्निकली, या कार्ब्स आपके कोशिश करो 50% से ज़्यादा ना हो जाए। कार्ब्स आपके 50% से ज़्यादा टेक्निकली तो ले तो सकते हो, 60% भी ले सकते हो, but at this point you need a high carb diet, हाँ हाई प्रोटीन डाइट। तो विटामिन ई बढ़िया होता है इस पर्टिकुलर चीज़ में, होल ग्रेन में, और vitamin E preserves the function and prevents neurodegeneration of your brain, ठीक है, तो ध्यान में रखें। डार्क चॉकलेट दबा के खाएं, डार्क चॉकलेट कह सर लाओ कैडबरी ना, सर बोले लाओ बॉर्नविल, ठीक है चलो खा लो, डार्क चॉकलेट खा लो भैया, है ना। इसमें ऐसा दूसरी वाली चॉकलेट नहीं खानी, मीठी मीठी, ना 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 ना, डार्क चॉकलेट फिर मीठी भी नहीं लगती। हाँ <laughs> और dark chocolate basically that's cocoa powder, इसके अंदर ब्रेन बूस्टिंग सब्सटेंसेस हैं, फ्लेविनॉइड्स हैं, कैफीन है, एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, and this has a 70% और greater cocoa content as compare to जो नॉर्मल अपनी डेयरी मिल्क है या कोई दूसरी चॉकलेट है। तो रेगुलर मिल्क चॉकलेट के बेनिफिट्स जो होते हैं वो सिर्फ 10%, कभी कुछ लोगों में 25%, उसमें 70% ज़्यादा कोकोआ होता है। तो उसमें क्या हो जाएगा, अगर आपको उससे बेनिफिट लेना है चॉकलेट से कि भाई फ्लेवोनॉइड्स मिलने चाहिए, तो फिर वो क्वांटिटी ज़्यादा खानी पड़ेगी, फिर क्या होगा उसमें कैलोरीज ज़्यादा हो जाएगी, फिर क्या होगा शुगर ज़्यादा हो, फिर क्या होगा इंसुलिन बूस्ट होगा, फिर क्या होगा उसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा उसके पॉजिटिव इम्पैक्ट से ज़्यादा हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा ये, तो आपका रिस्क और आपका पॉजिटिव नेगेटिव बैलेंस करके चलना पड़ेगा। You should eat, if you want to eat, you should eat dark chocolate specially. Okay, then flavonoids which are there are again antioxidant, and I've told you how antioxidants work, and they are also very good with your learning and memory. Research में भी ये देखा गया है, if you take these kind of dark chocolates regularly, they are good for your brain and age related mental decline. They are also very good for your liver and your heart. ध्यान में रखें। Alright, then we have oranges. Why we we हो गया था फ्रूट, काहे ऑरेंज आ गया? ऑरेंज में जो विटामिन सी है ना, बहुत बढ़िया चीज है। Vitamin C is very very important, ये की है, ये चाबी है, ये बहुत जरूरी है, इसलिए फिर से आया है कि it is very important to prevent mental decline. Sir मेरे से याद नहीं रह रहा, सर मुझे कुछ याद नहीं रह रहा, सर मेंटल ब्लॉक आ गया है, सर पहले याद रहता था जब फर्स्ट ईयर में थे, अब पास हो गए हैं, कुछ याद नहीं रहता। सर एमबीबीएस आने से पहले सब कुछ याद था, अब पता नहीं क्या होगा। तो basically you are not taking care of yourself. बच घर में थे तो माँ बाप देखभाल करते थे, हॉस्टल में आ गए ऐसी तैसी पेट लिए, तो ऐसे नहीं है। देखो ऑरेंज खाया करो, बैलेंस फूड खाओ। एंड इन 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 स्टडीज़ देखो ये क्या क्या स्टडी है, improvement in task, improve focus, improve memory, attention, decision of speed. It's a very powerful thing भाई साहब, जरूर लिया करो। फ्री रेडिकल डैमेज से बचाओ अपने, depression, disorders, anxiety, schizophrenia, Alzheimer सबसे बचोगे। विटामिन सी दबा के खाओ। नेचुरल फोर्स है, bell pepper, guava, kiwi, tomato, strawberry, जो मिलते खाओ, विटामिन सी खाओ। ठीक है। Green leafy vegetable also second mention, इसके अंदर बी सिक्स, बी ट्वेल्व और improvement in alert and memory दोनों मिलेगा। And vitamin K, it helps build pathway in the brain as well as naturally, it helps build naturally occurring nitrates and antioxidants. So both are very good to increase the blood supply. And yes, avoid spicy food and oily food. Vegetables, fruits जो खाएं, ऑयली स्पाइसी फूड ज़्यादा खाओगे, इंडाइजेशन और पेट खराब है, जलन हो रही, गैस हो रही, क्या पढ़ाई करोगे तुम बताओ। तो important is there. Plus junk food avoid करें, मैं बता चुका हूँ, junk will make you a junk. Junk avoid करें, ठीक है। फ्रीक्वेंटली नहीं लेना है क्योंकि उसमें ऑयल ज़्यादा होता है, डीप फ्राइड होता है, सोडियम ज़्यादा होता है, शुगर ज़्यादा होता है, बीपी बढ़ेगा, इंसुलिन बढ़ेगा, इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ेगा, इससे नींद आएगा, पढ़ाई करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, मेमोरी रिटेन नहीं होगी, जो पढ़ोगे भी वो वेट गेन होगा, लिथार्जी होगी, पढ़ोगे भी वो डल रहोगे पूरे दिन, पढ़ोगे भी वो याद नहीं रहेगा। तो रिड्यूस्ड मेमोरी, तो junk will make you junk, don't go for junk. Remember what you are is what you eat. और एग्ज़ाम टाइम पे, एग्ज़ाम प्रिपरेशन पे इतना समय दिया है, इतना दिमाग दिया है, तो do not do not eat bad food, do not skip meals, do not eat junk food, rest proper लें, अपना ख्याल रखें, फिजिकली थोड़ी एक्सरसाइज करें, योगा टाइप या at least some stretching is important every two hours. दिन में पंद्रह बीस मिनट अपनी हेल्थ को निकालें, जॉगिंग, रनिंग, स्ट्रेचिंग, स्किपिंग ज़रूर करें। Eat right, study right, exercise and sleep well. And very very हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much for watching. Please share this video if you like it and comment करके बताओ नीचे क्या पार्ट ज़्यादा अच्छा लगा। Stay connected, stay healthy, bye bye.